हेलो एडिवान, आप सबीके लिए हाज है OxygenOS का latest port roam जिसके अंदर आपको काफी कमाल की modification और improvement देखने को मिल जाता है और ये पहले वाले version का है, रीपै की version है, जिसके अंदर काफी अच्छे changing की गई है जो कि आपको रियली में काफी यदा पसंद आने वाला है और आपको जादा motivation करने की जरूद भी नहीं परने वाली है क्योंकि पहले वाले में कुछ चोटी चोटी कमिया थी जिसे जो fully improved कर दिया गया है जिसके वज़े से आप इसे daily life में यूज कर पाऊगे और आपको longer battle backup भी देखने को मिलने वाला है तो आपसे बस यह request है कि वीडियो को full एंटक watch करते रहें और मैं क्या कुछ आपको suggest कर रहा हूँ उन बातों पर ध्यान दे otherwise ड्रोम के साथ थोई बूद प्रॉलम आपको आ जाएगी तो शुरू करते है तो हम यहाँ पर आगए इसके about के page पे जहाँ पर वन प्लस 5T का यहाँ पर नेम देखने को मिलता है डिवाइस का क्योंकि वन प्लस 5T से इसे पोर्ट किया गया है इंड़ाइट वर्जन आपको पाई देखने को मिलता है December 1 का security patch है और यहाँ पर करनेल भी आप देख सकते हो साथ ही साथ यहाँ पर पोर्ट जिनने के थुरू किया गया है उनका नेम भी देखने को मिल जाता है बागी complete detail आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है others उसके बाद back your चलते हैं तो वही सारे option और customization देखने को मिलता है जैसे कि हमारा face unlock fully fixed हो गया है तो अगर आप face unlock यूज करना चाहते हो तो easily यहाँ पर यूज कर पाऊगे perfectly यहाँ पर जो काम करता है वहीं पर करना हम fingerprint की बात करें तो हमारा जो fingerprint अच्छे तरगे से काम करता है बस हलका सा slow type का feel होगा क्योंकि ऐसा same oxygen wise के previous build में भी था इसमें भी है बस थोड़ा साय ज्यादा नहीं है लेकिन काफी अच्छा response आपको देहनी को मिल लाता है अपने fingerprint की और से और face unlocking काफी परक्त के लिए जो work करता है बैटिक के बात करें तो मेरे पास full details है बैटिक है जो कि आपके सासे share करने वाला हूँ यहाँ पर जितने भी option आपको देहनी को मिल लाते हैं इनका full benefit जो ले सकते हो इनमें कोई भी issues आपको देहनी को नहीं मिलता है आप अपने मर्जी से नाज चेंज कर सकते हैं अपने vibrate का जो layout है किस तरीके से vibrate होगा यह काफी अच्छा लगता है और यहाँ पर टाइम फास्टी कर सकते हैं तो काफी मुझा आता है चेंज करने पे तो यह काफी अच्छा option है यहाँ पर इंक्लूड किया गया है यहाँ पर बैक यूर आते हैं तो डिस्प्ले के अंदर आपको मिल लाता है वही live wallpaper यहाँ पर sleep timing, adapted brightness, screen collaboration और ambient display के अंदर हमें problem मिल रहा था है left, up, check का यहाँ बट यहाँ फुली fixed हो गया है तो जब यहाँ अपने phone को swipe पर के up करोगे तो आपको देखने को मिलेगा clock का timing कुछ इस तरीके से तो यह fully fixed हो चुका है पर हलका सा delay में कहूंगा कि उतना fast नहीं है लेकिन पहले वाले में यह bug था तो fix हो गया है notification light जो की age lightning और notification के time काम करता है यह perfect आपको working मिल जाता है थीम में आप dark, colorful और बाकिया दर चीज़े यूज कर सकते हो बाकियां पर अस्टेटर से पार के जो motivation अगरा मिलते हैं वो सारे चीज़े आपको perfect working मिल जाता है hot spot, wifi, bluetooth यह सारे चीज़े जो fix हो गए यह आप इनका है जो daily life में यूज कर पाऊ गए साथ जान यहां पर हमारा जेन मूड है यह भी जो update हो गया है तो perfectly काम करता है previous का जो oxygen wise का camera दिया गया था वो काफ़े जादा buggy और laggy था जिसके वैसे हमारा face unlock sometime disable या फिर non working था बट उसे remove करके यहां फे नया gcam add किया गया है जो कि आपको fully working है और अच्छे खासे आप photos भी click कर सकते हो बस icon आपको जो one plus का देखनी को मिलता है बट यह really में oxygen wise है वहीं पर आपका जो net safety बिल्कुली pass मिलता है और यह पहले से pre-rooted मिलता है तो तो pre-rooted होने के वज़े से आपका net safety बिल्कुली pass मिलता है लेकिन अब जाला छेड़ चार करते हो तापकर net safety fail हो सकता है तो इसके लिए आप जो safety patch का है जो use कर सकते हो जिसके वज़ेसे आप जो यहां पे अपने net safety को pass करके banking app use कर पाओगे by default आपको subscribe का patch देखने को मिलता है तकर आप subscribe का theme engine use करना चाहते हो तो वह भी आप यहां पे use कर सकते हो अलग लग है जो team download करके जो use कर पाओगे तो by default आपको enable मिलता है ताके आपको manually enable करना ना पड़े मौहें पर डॉलवी का sound mode है यह भी आपको provide किया गया है तब डॉलवी का full benefit ले पाओगे इस रोम के अंदर क्योंकि by default प्रवाइड किया गया है वहें पर आपको जो वाइफर फॉर Android यह भी आपको देखने को मिल जाता है जिसका यूज आप करते हैं जो कि आपको fully support मिलता है तो यहां पर डॉलवी और वाइफर दोनों include मिल जाते हैं ताकि आपको अलग से flash करने की जो दिना पड़े और काफी कमाल का आपको sound के अंदर changing देहने को मिल जाता है वहें पर calling के और आते हैं तो यहां पर फर्स टाम आपको settings पर जाना है उसका यहां पर आपको noise cancellation है पहले से on मिलता है इसे off कर देना है अधरवाज आपको calling के time में बहुत जादर problem देहने को मिले अपने kernel को improve करने के लिए gaming performance को improve करने के लिए साथ यहां पर आपको font देहने को मिलता है जो कि आपने manually font देहने कर सकते हो इस application करते हुए जो कि by default प्रवाइट किया गया है और यहां पर जो kernel के twins देहने को प्रवाइट किये गए हैं मैं आपसे यह request करूँगा कि इनको छेट चार पर अपने phone को date कर सकते हो और साथ से जाद इसमें पहले problem था कि हम जब भी कोई kernel होगा चेंज करते हैं तुमारा phone boot loop में चला जाता था बट आपको भी boot loop वाले issue देहने को नहीं मिलेगा तो सब्सक्राइब को यह fully support करता है तो आप इसलिए जो kernel को अपने margin करूशा चे काफी में कम कहूंगा क्योंकि मैंने जो यूवर्जन ही उच किया है वह 8.1.8 जिस पर 87914 का score देहने को मिला जो कि काफी कम है लेकिन यहाप बैटे आपको काफी कमाल का मिलता है अगर आपको सिर्फ gaming चाहिए ता आप kernel को चेंज कर सकते हो यहापे कुछ फ्रेंट के अगर आप इसे नर्मल यूज करते हो तो अगर आप गेमिंग यूज करते हो तो आपको kernel चेंज करना हो गया है उसके थूर आपको पूसा बूस्ट करना होगा ताकि आपको higher performance देखनी को मिल सके क्योंकि इसे by default set रखा गया है आपके बैटरी के लिए ताकि आपको longer बैटे को मिलता है वह कास स्क्रीन का जिया कास स्क्रीन कुछ-कुछ टीवी के लिए काम कर रहा है जो सबग आपको जियो से वीडियो कॉल का इसके लावा सारे वर्ग यहां पर फिक्स हो चुके है अब अपने multigram सा केरने लोग अब यह जो चेंज कर सकते हो सफ्ट्रम भी उज़ क की यूज करने हैं तो उसके लिए पैच आपको discussion में मिल जाएगा और आप इसके lightning को off करना चाहते है तो उसके लिए पैच यहां पर प्रवाइट किया गया है अगर आपका fingerprint का response काम करते करते बंद कर देता है in future या फिस्टार्टिंग पर काम नहीं करता है तो इसके लिए एक पैच प्रवाइट किया गया है जिसका आप यूज करते हुए fingerprint को fix कर पाऊगे और daily life में यूज कर पाऊगे तो काफी important patch दिये गए है लेकिन उनका यूज तभी करना है जब आपको कुछ extra bug देने को मिलता है इस ROM के अंदर और इस तरह के इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए चानल को सब्सक्राइब करना बेलकुल ही नहीं बूले और एक और रहे बात इस्ट्रोलेशन की तो मैंने प्रिवेस जो वीडियो दिया था उसमें complete इस्ट्रोलेशन आपको बता दिया था तो सेम इस्ट्रोलेशन प्रो हुआ है